Hello everyone and welcome back once again to my YouTube channel. दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली class tenth के students के लिए होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम class tenth first flight की पोएम fire and ice को समझेंगे। इस पोएम को लिखा है रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। दोस्तों ये एक बहुत ही छोटी सी पोएम है, तो आइए जल्दी से हम इस पोएम को समझते हैं। Fire and ice. दोस्तों ये पूरी पोएम एक सिंबॉलिक पोएम है। दोस्तों ये बात तो हम सभी जानते हैं कि फायर का मीनिंग आग होता है एंड आइस का मीनिंग बर्फ होता है। इस पोएम के अंदर हमें fire and ice के एक से ज्यादा मीनिंग्स बताए गए हैं। दोस्तों इस पोएम में पोएट ने ह्यूमन के इमोशंस को बताने के लिए fire and ice words का यूज किया है। डिजायर और पैशन को फायर से डिनोट किया गया है, वहीं दूसरी ओर हेट्रेड की फीलिंग को आइस से डिनोट किया गया है। पोएम के अंदर हमें दो पॉसिबिलिटीज के बारे में बताया गया है। पहली ये कि दुनिया फायर की वजह से खत्म हो जाएगी और दूसरी ये कि आइस की वजह से दुनिया खत्म हो जाएगी। दोस्तों रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने इन्हीं दो पॉसिबिलिटीज को लेके इस पोएम को लिखा है। अब हम लाइन बाय लाइन इस पोएम को समझते हैं। Some say the world will end in fire, some say in ice. From what I have tasted of desire, I hold with those who favor fire. Poet कहते हैं कि कुछ लोग ये कहते हैं कि फायर की वजह से ये दुनिया खत्म हो जाएगी, वहीं दूसरी ओर कुछ लोग ये कहते हैं कि आइस की वजह से ये दुनिया खत्म हो जाएगी। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, यहां पर डिजायर एंड पैशन को फायर से डिनोट किया गया है। फायर का मतलब है डिजायर एंड पैशन, वहीं दूसरी ओर आइस को हेट्रेड से डिनोट किया गया है। पोएट को यह लगता है कि उनके अकॉर्डिंग फायर की वजह से, मतलब कि डिजायर एंड पैशन की वजह से ये दुनिया खत्म हो जाएगी। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों आज के टाइम में हम देख सकते हैं कि कई सारे लोग हैं जिन्हें रिच बनना है। उनके अंदर ये डिजायर है कि उन्हें अमीर बनना है। इस डिजायर की वजह से कई सारे लोग इलीगल एक्टिविटीज भी करने लगते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों का नुकसान होता है। दोस्तों डिजायर एक इंसान से कुछ भी करा सकती है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहते हैं कि मेरे अकॉर्डिंग डिजायर की वजह से ये दुनिया खत्म हो सकती है।
ये था इस पोएम का फर्स्ट स्टैंजा। यदि हम सेकंड स्टैंजा की बात करें, but if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. दोस्तों, फर्स्ट स्टैंजा में पोएट ने फायर को जस्टिफाई किया था। इस पर्टिकुलर स्टैंजा में पोएट ने आइस को जस्टिफाई किया है। पोएट कहते हैं कि दुनिया में बहुत ज्यादा हेट है एंड जिसकी वजह से एक दिन ये दुनिया खत्म हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए दोस्तों, आज के टाइम में हम देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग अपनी अपनी लाइफ को दूसरे लोगों की लाइफ से कंपेयर करते हैं एंड जिसकी वजह से हेट इंक्रीज होता है। आज के टाइम में लोग दूसरे लोगों की सक्सेस से जेलस फील करते हैं एंड जिसकी वजह से हेट इंक्रीज होता है। इस स्टैंजा में पोएट कहते हैं कि हेट की वजह से ये दुनिया खत्म हो जाएगी। दोस्तों, ये था इस पोएम का कंप्लीट एक्सप्लेनेशन। इस पोएम में रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने डिजायर एंड पैशन को फायर से डिनोट किया है एंड हेट्रेड को आइस से डिनोट किया है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हमने क्लास टेंथ फर्स्ट फ्लाइट की पोएम fire and ice को समझा। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि ये पोएम आप सभी को अच्छे से समझ में आ गई होगी। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी share कीजिएगा। Don't forget to follow me on Instagram and please like, comment and subscribe to my YouTube channel. This is Aaryamesh Tiwari and I will see you in my next video.